वेलकम ओन चैनल कि मेरे दूसरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कीजिगा जो कि आपको चैनल के होमपेज पे मिल जाएगा क्योंकि अब सुशान सर को लेकर जो भी आवाज उठा रहे तो उनकी आवाज को दबाया जा रहा है अब यूटूबर्स की उपर भी एक्शन लिए जा रहे है तो फिर ऐसे में आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा जरूते इस चैनल को और दूसरे चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिगा लिंक डिस्क्रिशन बॉक्स में भी है जलिए वीडियो को शरू करते हैं सबसे पहले बात करते है कि आखिर का नार्को टेस्ट होता क्या है जो जैस आपको पता होगा हिप्नोटास के प्रक्रिया होती जिसके अंदर किसी भी परसन को हिप्नोटास करके उससे सच उगलवाए जाता है यानिकि उसके मन की जो बात है पता लगए जा सकती है यानिकि ये भी एक ऐसी परक्रिया जिसके अंदर किसी भी परसन के शरीर के अंदर truth serum या फिर sodium pentothal drug inject की जाती है और उसके बाद में जो इंसान का जो डिमाग होता है इसी इस्तिति के अंदर पहुँच जाता है यानिकि वो कुछ और नहीं सोच सकता और उसके अंदर दिमाग गेंद के बाद में 99.9% केसिस के अंदर हर कोई सची बोलता है लेकिन 1% या फिर 0.1% ऐसे केसिस भी होते हैं जो कि नार्को टेस्ट इनके इसी ड्रग इंजेक्ट करने के बाद में भी जूट बोलें जिनका जो mental ability होती जनकी मतलब जिनके उपर ड्रग जो असर नहीं करती है लेकिन अब जो फैंस मांग कर रहे तो फिर इसको लेकर नार्को टेस्ट किया भी जाना चाहिए क्योंकि अगर किसी परसन के उपर शक किया जा रहा है ठीक है तो अगर वो सच्चा है और उसको वाके में बताना है कि वो सच्चा ही है लेकिन लोग उसके उपर वरोसा नहीं कर रहे हैं तो अपनी सच्चा ही बताने के लिए वो नार्को टेस्ट करवा जा सकता है लेकिन जापर मैं आपको बता दूँ हमारे इंडिया के जो कॉंस्टिटुशन्स या फिर हम बात करें सहविदान उसके जो अनुचियत कि अगर उस व्यक्ति से पूछा जाए कि तुमको लेकर नार्को टेस्ट किया जाएगा अगर उस परसन की सहमती होती है तो उसके बाद में नार्को टेस्ट किया जाएगा तो यहाँ पर मैं आपको बता दू नार्को टेस्ट है के ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके अंदर किसी भी व्यक्ति के अंदर जो मतलब डोजेस की मात्रा थोड़ी सी भी उपर नीचे हो जाना तो वो परसन कोमा में भी जा सकता है उसकी डेथ भी हो सकती है इसलिए यह दूनिया के दूसरे विदेशेश हैं वहां पर नार्को टेस्ट की जो सारा लिया जाता है किसी भी व्यक्ति सा सच उगलवाने के लिए अगर जितने भी सस्पेक्टेड परसन से वह बोलने कि हम सच बोलें लेकिन पब्लिक को उनकी बातों के पर बरोसा नहीं है तो पिर ऐ आदे में तो 101 परसन जो शक पूरा कंफर्म हो जागा तो यह परसन है जो भी सस्पेक्टेड परसन इन्होंने ही सुशान सिराजपूत की हत्या की है इंपोर्टेंट ही जैसा कि आप सबी को पताओगा जब सुशान सिराजपूत को लेकर जो एलिगेस लगा गया गया थे मि के अंदर कोई भी हाथ नहीं है वो बिल्कुल दूसरे दुले हुए तो फिर उनको यह नार्कोट्रेस के लिए राज़ी हो जाना जाए तो आपका क्या मानना है मुझे कमेंट सेक्ष्ण में जरू बताएगा और कमेंट सेक्ष्ण के अंदर नार्कोट्रेस के बारे में आपके सपोर्ट के में बहुत है जरूत है सुशान सीराजपूत को इंसाफ दिलवाने के लिए